JANHIT AWAZ में आपका स्वागत है। मैं हूं इफ्तिखार अहमद। आज पूरे देश भर से पटना में विपक्षी दलों का महाजुटान हुआ। लक्ष्य था 2024 का चुनाव। यह बैठक मुख्य रूप से एनडीए और नरेंद्र MODI के खिलाफ 2024 के लोकसभा चुनाव में रणनीति बनाने के लिए थी। इसे महाबैठक का नाम दिया गया। इस बैठक में लगभग सत्रह विपक्षी दल एक साथ आए। बिहार के मुख्यमंत्री NITISH कुमार इसके अगुवा थे। इस बैठक को आयोजित करने में उनका सबसे बड़ा योगदान है। NITISH कुमार को विपक्षी महागठबंधन का संयोजक बनाने की बात भी चल रही है, लेकिन अभी यह पूरी तरह से फाइनल नहीं हो पाया है। आज की इस बैठक में लालू प्रसाद यादव, मल्लिकार्जुन खड़गे, राहुल गांधी, ममता बनर्जी, AKHILESH YADAV, अरविंद KEJRIWAL, महबूबा मुफ्ती, उमर अब्दुल्ला, शरद पवार, उद्धव ठाकरे, हेमंत सोरेन, भगवंत मान, सीताराम येचुरी जैसे दिग्गज नेता शामिल हुए। एक चीज़ जो इस बैठक में खली वो ये थी कि असदुद्दीन ओवैसी, नवीन पटनायक, चंद्रशेखर राव जैसे बड़े नेता इसमें मौजूद नहीं रहे। हालांकि इसके पीछे असल वजह क्या रही ये अभी साफ नहीं हो पाया है। इस बैठक की मुख्य बातें, विपक्षी दलों की इस बैठक में कई अहम मुद्दों पर चर्चा हुई। राहुल गांधी ने कहा कि हम साथ मिलकर बीजेपी को हराएंगे। वहीं NITISH कुमार ने कहा, इस समय हमारा एक साथ आना बहुत ज़रूरी है। इस बैठक में एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के जरिए 2024 का चुनाव लड़ने की बात हुई है, जिसका एक छोटा सा उदाहरण हमें महाराष्ट्र में देखने को मिला था, जब एनसीपी, CONGRESS और शिवसेना तीनों पार्टी मिलकर सरकार बनाने को राजी हुई थी। KEJRIWAL ने केंद्र के अध्यादेश के खिलाफ सभी दलों से समर्थन मांगा है। ममता बनर्जी ने कहा कि आपस में लड़ेंगे तो बीजेपी को ही फायदा होगा। बैठक में आगे के लिए एक संयोजक बनाने की बात कही गई है। बैठक, बैठक में उमर अब्दुल्ला ने धारा 370 का मुद्दा उठाया। NITISH कुमार ने सभी विपक्षी नेताओं को गिफ्ट के रूप में आम की पेटी दी। उद्धव ठाकरे ने कहा कि मतभेद भुलाकर सभी साथ आएं। पटना में लगभग डेढ़ घंटे तक यह बैठक चली। बैठक में इस बात की भी चर्चा हुई कि विपक्षी गठबंधन के लिए किसी एक को संयोजक बनाना जरूरी है। विपक्षी दलों की अगली बैठक शिमला में होगी। शिमला में होने वाली बैठक दो दिनों तक चलेगी। यह बैठक जुलाई महीने में हो सकती है। बैठक में राहुल गांधी ने लोकसभा चुनाव में सीटों के बंटवारे का मुद्दा उठाया। कहा, सीट बंटवारे पर लचीला रुख अपनाएंगे। इसी के साथ राहुल ने यह भी कहा कि देश बचाने के लिए लचीला रुख अपनाने को तैयार हैं। बैठक खत्म होने के बाद विपक्षी दलों ने एक साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। CONGRESS ने कहा कि भारत जोड़ो यात्रा की हवा चल रही है, देश तोड़ने वालों के खिलाफ एकजुटता से लड़ेंगे। शरद पवार ने कहा कि 2024 में हम मिलकर लड़ेंगे। महबूबा मुफ्ती ने कहा कि गांधी के देश को गोडसे का मुल्क नहीं बनने देंगे। उद्धव ठाकरे ने कहा कि देश में तानाशाही लाने वालों का हम विरोध करेंगे। NITISH कुमार ने कहा है कि इसके बाद एक और मीटिंग होगी, उस मीटिंग में यह तय किया जाएगा कि अलग-अलग राज्यों में कैसे चुनाव लड़ना है और किन-किन सीटों पर लड़ना है। NITISH ने कहा कि काफ़ी अच्छी मुलाकात रही, एक साथ चुनाव लड़ने पर सहमति हुई है। ऐसा कहा जा रहा है कि अरविंद KEJRIWAL ने केंद्र के अध्यादेश के खिलाफ समर्थन के लिए मुद्दा उठाया, तभी मल्लिकार्जुन खड़गे ने उन्हें इस मुद्दे पर अभी चुप रहने को कहा। उन्होंने कहा कि इस पर सदन में चर्चा की जाएगी। इससे आपके नेता नाराज़ हो गए। खबर आ रही है कि ऐसे में आम आदमी पार्टी का किसी भी पार्टी के साथ गठबंधन अब मुश्किल है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंत में लालू प्रसाद यादव जी ने समा बांध दिया। अपने चिर परिचित अंदाज में लालू प्रसाद यादव ने राहुल गांधी से कहा, अब आप शादी कीजिए, हम लोगों को बारात ले चलिए। उपस्थित लोग हंस पड़े और का-, माहौल काफ़ी खुशनुमा हो गया। बाकी 2024 की आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर आप क्या सोचते हैं, किस तरह की परिस्थिति बनने वाली है, बीजेपी और संयुक्त विपक्षी दलों के साथ लड़ाई कैसी होगी, 2024 के सियासी समीकरण कैसे बनते नजर आ रहे हैं, इस पर आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। आगे की खबरों के लिए देखते रहिए JANHit AWAZ.